Khesari lal Yadav और अक्षरा सिंह का एक सॉन्ग आया है करेंगे जो नंबर वन पर।
आप लोग आप एक ही नाम को लेके बार बार क्यों क्वेश्चन कर रहे हैं? दुनिया में बहुत सारे नाम हैं।
एक मैं बात बता दूं, जितने लोग हमारे खेसारी भैया से जरते हैं तो एक गाना सुन लीजिए। अरे की जोरे दोना जर के का करी है सब, आ खेसारी टीम के कुछ न कमरी है।
तो नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं सभी मेरे दोस्त ठीक होंगे। तो मैं आपका दोस्त विशाल, स्वागत है हमारे चैनल Bhojpuriya Jahan में। आज के इस वीडियो में आप लोग के लिए गुड न्यूज़ कहूँ या बैड न्यूज़ कहूँ मुझे समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि कुछ ऐसा होने जा रहा है भोजपुरी इंडस्ट्री में जिसको देखकर तो मैं भी खुद शौक रख गया कि अरे यार ये क्या होने वाला है। तो आप लोग को बता दें कि भोजपुरी इंडस्ट्री के ट्रेंडिंग स्टार के सपोर्टर tuntun yadav कुछ ऐसा करने वाले हैं जिसको जानकर आप लोग को भी बहुत ही मज़ा आने वाला है। तो
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा मेरे दोस्त। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि भोजपुरी इंडस्ट्री से जुड़ी हर खबर हर जानकारी आपके लिए आपका दोस्त लाता रहता है। तो चलिए चलते हैं जानकारी की ओर। तो आप लोग को बता दें कि Khesari lal Yadav के सपोर्टर या बिग फैन या उनके भाई कहा जाए tuntun yadav. tuntun yadav एक ऐसे इंसान हैं कि Khesari lal Yadav पर भी आपदा आती है, कोई भी मुसीबत होता है या कोई इनके बारे में कुछ एक शब्द बुरा भी बोल देता है तो tuntun yadav वहां पर सपोर्ट में खड़ा हो जाते हैं, क्योंकि tuntun yadav अपने बड़े भाई मानते हैं Khesari lal Yadav के, और मानते इसलिए हैं क्योंकि इनके बीच में जो रिलेशनशिप है बहुत ही अच्छा है। और हाल फिलहाल में आप लोग देखते होंगे कि tuntun yadav अक्सर Khesari lal Yadav के टीम में नजर आते हैं। तो अब आप लोग को बता दें कि वही टुनटुन स्टार कुछ ऐसा धमाल करने वाले हैं जिसको सुनकर आप लोग को भी बहुत ही मजा आने वाला है, क्योंकि अभी हाल फिलहाल में आप लोग को बता दें कि kajal raghwani Khesari lal Yadav के बारे में एक इंटरव्यू दी थी जिसमें Khesari lal Yadav की काफी ज्यादा उसमें इग्नोर की है और Khesari lal Yadav के ऐसे नजर से देख रही हैं जैसे कि लग रहा है कि उनके नजर में Khesari lal Yadav तो कुछ है ही नहीं। मैंने भी उनको जितने भी Khesari lal Yadav के इग्नोर करने वाले वो बात कर रहे थे उन पर एक जबरदस्त वीडियो जवाब में बना दिया हूं। अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो आई बटन में लिंक आ रहा होगा वीडियो को, वहां पर दबाकर आप, आप लोग देख सकते हैं उस वीडियो को। अब आप लोग को बताते हैं कि खास खबर क्या है। तो आप लोग को बता दें कि जो हीरोइन Khesari lal Yadav को आकर अपने इंटरव्यू में अनाप शनाप बोल रही है, Khesari lal Yadav को इग्नोर कर रही है, उसी हीरोइन के साथ टुनटुन यादव अहिरान स्टार का फिल्म आ रहा है, जिस फिल्म का नाम प्रतिज्ञा थ्री है। आप लोग इसका सबूत यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं। खुद tuntun yadav इस पिक को शेयर किए हैं। न्यूज़पेपर में आया है कि tuntun yadav के साथ काजल राघवानी की प्रतिज्ञा थ्री फिल्म आ रही है, यानी tuntun yadav के लाइफ का पहला फिल्म, वो भी किसके साथ, तो काजल राघवानी के साथ। तो यहाँ पर आप लोग को बता दें कि tuntun yadav के और भी हीरोइन तो मिल सकती थी, फिल्म में काम करने के लिए, लेकिन tuntun yadav kajal raghwani को ही क्यों सिलेक्शन किया अपने फर्स्ट फिल्म में। यहाँ पर आप लोग को बता दें कि kajal raghwani खेसारी लाल यादव को इग्नोर कर रही हैं, Khesari lal Yadav को ऐसा दिखा रही है जैसे कि Khesari lal Yadav कुछ नहीं है। तो इसीलिए tuntun yadav उनको अपने पहले फिल्म में ही लेके आ रहे हैं, क्योंकि उनको भी पता चल जाए कि अब उनका स्टारडम क्या हुआ है। पहले वो सिर्फ सुपरस्टार के साथ फिल्म करते थे, लेकिन अब tuntun yadav उनकी क्षमता दिखाने के लिए और अपने खेसारी भाई के बदला लेने के लिए अपने फर्स्ट फिल्म में ही उनको रख रहे हैं। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि tuntun yadav का ये कदम जो है काफ़ी मस्त होने वाला है, ताकि इससे kajal raghwani को भी तो पता चले कि अब मैं क्या हो गई हूँ, अब मेरी क्षमता क्या है। वो जितना उड़ रही थी और Khesari lal Yadav के बारे में बोल रही थी, उनको सब पता चल जाएगा कि अब क्या है वो। पर आप लोग देख सकते हैं कि Khesari lal Yadav के विरोधी हीरोइन के साथ अहिरान स्टार tuntun yadav आ रहे हैं। होना हो कहीं ना कहीं कुछ बड़ा धमाल होने वाला है, क्योंकि ऐसा भोजपुरी इंडस्ट्री में पहली बार हो रहा है कि, कि किसी का सपोर्टर किसी के विरोधी के साथ आ रहा है। तो मजा आएगा इस फिल्म में। तो इस फिल्म का हमको भी बेसब्री से इंतजार रहेगा। अब आए tuntun yadav का फिल्म और उनके शूटिंग के कुछ क्लिप की मैं उसको आपके साथ शेयर कर सकूं। तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें। मिलेंगे फिर नए वीडियो के साथ, फिर एक नई जानकारी के साथ। तब तक आप जम के सपोर्ट, प्यार दुलार बनाए रखें अपने दोस्त के चैनल Bhojpuriya Jahan के साथ।